neet paper leak को लेकर आज सीबीआई का दो जगहों पर एक्शन दिखा, पहला बिहार और दूसरा झारखंड के हजारीबाग में। बिहार में जिस लर्न एंड प्ले स्कूल में नकल माफिया ठहरे थे, उसे किराए पर दिलाने वाले मनीष प्रकाश को सीबीआई ने पकड़ लिया है। मनीष प्रकाश वो कड़ी है जिसके पकड़े जाने के बाद नकल माफियाओं के नेटवर्क का पता चलेगा। पटना में जो पेपर पहुंचा था वो हजारीबाग के ओएसिस स्कूल का ही था। चौबीस जून को प्रिंसिपल ahsan ul Haque जो थ्योरी मीडिया के सामने पेश कर रहे थे, सीबीआई के पहुंचते ही उनकी वो थ्योरी फेल हो गई। पेपर स्कूल से लीक नहीं हुआ तो फिर कहां से लीक हुआ? सीबीआई neet paper leak करने वालों के कितने करीब पहुंच चुकी है अब तक, ये रिपोर्ट देखिए।
एक स्कूल और दो पेपर लीक। एक एग्जाम में चौबीस लाख छात्र बैठे तो दूसरे में नौ लाख। नेट की परीक्षा रद्द कर दी गई है तो neet की परीक्षा रद्द करने का ऐलान कभी भी हो सकता है। neet और नेट दोनों का पेपर लीक हुआ था, इसकी जांच सीबीआई कर रही है और पूरी जांच अब हजारीबाग के ओएसिस स्कूल पर आकर टिक गई है। हजारीबाग का ये वही ओएसिस स्कूल है जहां पहले neet और फिर बाद में नेट का एग्जाम हुआ था और पटना में नकल माफियाओं के पास से मिला neet का लीक पेपर इसी स्कूल का है। पटना में नकल माफियाओं के पास से छह एक तीन छह चार आठ आठ सीरियल नंबर का जो क्वेश्चन पेपर मिला था, वही सीरियल नंबर का क्वेश्चन पेपर ओएसिस स्कूल के रूम नंबर अट्ठारह में परीक्षा दे रहे एक परीक्षार्थी का था। और अब सीबीआई की एंट्री होते ही लीक पेपर की गुत्थी सुलझने लगी है। हजारीबाग में दो दिनों से सीबीआई की टीम डेरा डाले हुए है और पेपर लीक केस में सारी कड़ियां अब एक दूसरे से जुड़ने लगी हैं। सीबीआई की टीम पेपर लीक करने वाले के करीब पहुंच गई है।
ये देखिए, स्कूल के प्रिंसिपल जो है वो पीछे की तरफ बैठे हुए हैं इस गाड़ी में। देखिए इधर आके हम आपको एक बार दिखाने की कोशिश करेंगे। ये स्कूल के प्रिंसिपल जो है बीच में बैठे हुए हैं, ahsan ul Haque. Ahsan ul Haque को लेकर एक बार फिर से सीबीआई की टीम जो है वो ओएसिस स्कूल में पहुंची है। हम आपको बता दें कि ना केवल neet मामला बल्कि neet के अलावा यूजीसी नेट का जो मामला है उसको लेकर भी सीबीआई जो है वो पूछताछ कर रही है। इस पूरे मामले के अंदर स्कूल के प्रिंसिपल से, इसके अलावा जो दूसरा स्टाफ है उन सभी से इस वक्त पूछताछ कर रही है।
प्रिंसिपल ahsan ul Haque हिरासत में लिए जा चुके हैं। पेपर लीक का पूरा शक स्कूल और स्कूल के प्रिंसिपल ahsan ul Haque पर जा रहा है। ahsan ul Haque ने पटना ई ओ यू के सामने पेपर लीक की कोई थ्योरी पेश की थी तो सीबीआई के सामने कोई दूसरी थ्योरी।
सीबीआई के एंट्री से पहले ahsan ul Haque ये जरूर बता रहे थे कि पेपर लीक कैसे हुआ, लेकिन पेपर लीक किसने किया, पेपर लीक कहां से हुआ, ये नहीं बता रहे थे।
ये क्वेश्चन पेपर जैसे कि न्यूज़ में आ रहा है, जैसे कि कई सारे माध्यम से पता चल रहा है कि पटना में चार तारीख को ही अवेलेबल था।
चौबीस जून को ahsan ul Haque ने खुद को पाक साफ बताने की पूरी कोशिश की,
ई ओ यू ऑफिसर्स का कहना था कि इसके अपोजिट एंड में बिल्कुल यहाँ कुछ इस तरह का एकदम माइनर प्रेसाइजन कट एक था, बहुत ही हाई स्किल्ड प्रोफेशनल द्वारा जो किया जा सकता है, जो सात लेयर अंदर जाकर वो कट यहाँ से किया तो वो कट करके फिर एक ग्लू से चिपका दिया गया, जो किसी मामूली आदमी, आम आदमी के पकड़ से बाहर है। हमारे और आपके जैसे आम आदमी इसको बिल्कुल पकड़ नहीं पाएंगे।
लेकिन जैसे ही सीबीआई की इस केस में एंट्री हुई, जांच पूरी तरह से ओएसिस स्कूल और प्रिंसिपल ahsan ul Haque पर आकर टिक गई। ahsan ul Haque से सीबीआई हिरासत में पूछताछ कर रही है। कभी सेफ हाउस तो कभी स्कूल में ahsan ul Haque से पूछताछ की जा रही है। एफ एस एल की टीम के साथ सीबीआई स्कूल के चप्पे चप्पे की जांच कर चुकी है। प्रिंसिपल ahsan ul Haque के फोन और लैपटॉप को खंगाल रही है। बीते तीन महीने में ahsan ul Haque ने किन किन लोगों से बात की, उसका डेटा सीबीआई निकलवा रही है। ahsan ul Haque के दो फोन, एक लैपटॉप और वाइस प्रिंसिपल इम्तियाज आलम का भी एक फोन और एक लैपटॉप सीबीआई जब्त कर चुकी है। नकल माफियाओं ने पूरा दिमाग लगाकर पेपर लीक किया था ताकि पकड़े न जाए, लेकिन उनसे एक गलती हो गई और जांच एजेंसियों के रडार पर आ गए। गलती ये हुई कि उन्होंने ओरिजिनल पेपर की तस्वीर खींचकर नकल माफियाओं को पास आउट कर दिया, जिस पर सीरियल नंबर छपा हुआ था। और अब सीबीआई को ahsan ul Haque पर पेपर लीक करने का शक इसलिए और गहरा रहा है क्योंकि एनटीए जो एग्जाम कंडक्ट कराता है उसका सिटी कोऑर्डिनेटर ahsan ul Haque ही है। ahsan ul Haque हजारीबाग के सिटी कोऑर्डिनेटर थे और सिटी कोऑर्डिनेटर होने के नाते रांची से हजारीबाग पेपर आने के बाद पेपर कब कहां जा रहा है इसकी पूरी जानकारी ahsan ul Haque को थी। अब सवाल यह है कि क्या चौबीस जून को ahsan ul Haque ने झूठ बोला था?
क्वाइट एविडेंट है कि स्कूल क्वेश्चन पेपर आता है पाँच तारीख को, जिस दिन एग्जाम होती है, और एग्जाम से पंद्रह मिनट पहले क्वेश्चन पैकेट खुलता है, तो स्कूल की संलिप्तता कहीं यहाँ पॉसिबिलिटी नहीं है। और जैसे आप सभी को मालूम है कि ये क्वेश्चन पेपर जैसे कि न्यूज़ में आ रहा है, जैसे कि कई सारे माध्यम से पता चल रहा है कि पटना में चार तारीख को ही अवेलेबल था, तो ये बहुत बड़ा जांच का विषय है कि चार तारीख को तो क्वेश्चन पैकेट हमारे पास नहीं था, तो चार तारीख को क्वेश्चन पैकेट जिनके पास था, तीन तारीख को क्वेश्चन पैकेट जिनके पास था, काइंडली आप जांच वहां करें।
तीन मई और चार मई को क्वेश्चन पेपर कहां था? ahsan ul हक के पहले इन सवालों का जवाब देखिए, फिर आपको बताएंगे कि पेपर लीक का कनेक्शन क्यों ahsan ul हक से जोड़ा जा रहा है। तीन मई को पेपर दिल्ली से रांची हवाई जहाज से पहुंचा, फिर तीन मई को ही पेपर सीधे बैंक न जाकर प्राइवेट कोरियर कंपनी के पास पहुंच गया। फिर एक ई रिक्शा के जरिए प्राइवेट कोरियर से बिना किसी सुरक्षा के पेपर को एस बी आई बैंक भेजा गया। कोरियर कंपनी के दफ्तर से एस बी आई की दूरी करीब डेढ़ किलोमीटर है, लेकिन पेपर पहुंचने में एक से डेढ़ घंटे का समय लग गया। और सिटी कोऑर्डिनेटर होने के नाते ahsan ul हक को पेपर की हर एक मूवमेंट की जानकारी थी। ahsan ul हक पेपर ट्रेवल पर नजर रख रहे थे और सूत्रों के मुताबिक तीन मई की शाम एस बी आई बैंक में पेपर्स रखे जाने के बाद ahsan ul हक वहां गए थे। सवाल यह है कि जब एग्जाम पांच मई को था तो फिर बैंक में पेपर पहुंचने के बाद ahsan ul हक वहां किस लिए गए थे? सूत्रों के मुताबिक neet का पेपर हजारीबाग में तीन मई को ही लीक हो गया था और तीन मई की रात को ही नकल माफियाओं के पास पेपर पहुंच गया था। इसके बाद चिंटू ने उस पेपर को अपने साले रॉकी को भेजा, फिर रॉकी ने उसे रांची के एक डॉक्टर के पास भेजा, जहां दस डॉक्टर्स को पेपर हल करने के लिए दिया गया। इसके बाद वहां से फिर क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट पटना में पहले से मौजूद चिंटू के फोन पर आया। अब सवाल यह है कि हजारीबाग से पटना पेपर पहुंचने में इतना समय क्यों लगा, यह भी समझ लीजिए। neet की परीक्षा में दो सौ सवाल पूछे जाते हैं, जिसमें से परीक्षार्थियों को एक सौ अस्सी सवालों का जवाब देना होता है। परीक्षार्थियों को इसके लिए तीन घंटे बीस मिनट का समय मिलता है और पेपर लीक होने के बाद नकल माफियाओं को दो सौ सवालों का सही जवाब लिखकर पटना चिंटू के पास भेजना था और कोई भी अनजान शख्स दो से तीन घंटे में दो सौ सवालों का सही जवाब नहीं दे पाएगा। दो सौ सवालों को हल करने के लिए कम से कम सात से आठ घंटे का समय लग सकता है। पटना ई ओ यू की टीम जांच करती रही। इधर ahsan ul हक पेपर लीक के सभी आरोपों से पल्ला झाड़ते रहे, लेकिन जैसे ही सी बी आई की एंट्री हुई, पेपर लीक की कड़ियां एक दूसरे से जुड़ने लगी। सबसे पहले सी बी आई ने पेपर ट्रेवल रूट को पकड़ा। इसके बाद सी बी आई की टीम एस बी आई बैंक की तीन मई की सी सी टी वी फुटेज को खंगाली। सी सी टी वी देखने के बाद सी बी आई की टीम सबसे पहले ahsan ul हक को ही कस्टडी में ली।
यहां से बीस किलोमीटर दूर पर एक सेफ हाउस है, वहां पर सी बी आई रात भर पूछताछ करती है स्कूल के प्रिंसिपल से, वाइस प्रिंसिपल से और इसके अलावा जो बाकी का स्टाफ था। यानी कि पांच तारीख को जो एग्जाम कंडक्ट कराया गया, जो पेपर लीक हुआ neet का, उससे स्कूल का कनेक्शन निकला। स्कूल का लैपटॉप, मोबाइल फोन, इन सब को सीज कर लिया है। ओएसिस स्कूल में जो जो वहां पर मौजूद थे उन सबसे सीबीआई लगातार पूछताछ कर रही है। ये जानना चाह रही है कि आखिरकार पेपर जो है वो जला हुआ पेपर जो इस सेंटर को अलॉट हुआ था वो पटना में कैसे मिला। क्या हजारीबाग से ही neet जो है उसका एग्जामिनेशन पेपर लीक हुआ? क्या प्रिंसिपल जो है ahsan ul Haque, उसका इसके अंदर एक अहम रोल है? इन तमाम चीजों को सीबीआई जो है वेरीफाई कर रही है।
जिस ट्रंक से पेपर लीक हुआ उसे फॉरेंसिक लैब भेज दिया गया है। देवघर से जो डायरी मिली है उसकी भी जांच की जा रही है। डायरी में चिंटू समेत कई नकल माफियाओं का हिसाब किताब है। डायरी में पेपर का रेट तीस लाख से साठ लाख रुपए सेट किया गया है, लेकिन हैंडराइटिंग खराब होने के कारण डायरी को ठीक से पढ़ा नहीं जा पा रहा है। इसके लिए अब एक्सपर्ट की मदद ली जा रही है। पेपर ट्रंक में दो तरह के लॉक लगाए जाते हैं, एक डिजिटल और दूसरा मैनुअल। और पूरे देश में ऑटोमेटिकली डिजिटल लॉक खुलने का समय एक बजकर पंद्रह मिनट फिट किया गया था, लेकिन हजारीबाग के ओएसिस स्कूल के ट्रंक का डिजिटल लॉक नहीं खुला, जिसके बाद एक कटर से लॉक को काटकर ट्रंक को मैनुअली खोला गया था। रांची से हजारीबाग, फिर वहां से कुरियर ऑफिस, कुरियर ऑफिस से बैंक तक पेपर पहुंचाने में जितने भी लोग शामिल थे वो सभी सीबीआई के रडार पर हैं। सीबीआई अब उस ई रिक्शा चालक को ट्रेस कर ली जिसने कुरियर कंपनी से एसबीआई बैंक महज डेढ़ किलोमीटर दूरी को डेढ़ घंटे में तय किया। सवाल यह है कि ई रिक्शा पर क्वेश्चन पेपर लेकर इतना देर कहां तक चालक गायब था? बीच रास्ते में पेपर कहीं और तो नहीं ले जाया गया था? क्या कुरियर ऑफिस से बैंक ले जाते समय ही पेपर लीक किया गया है? इन सभी सवालों का जवाब तलाशते हुए अब सीबीआई उस ई रिक्शा चालक तक पहुंच गई है जो पेपर लेकर बैंक गया था। हजारीबाग के ओएसिस स्कूल पर दोहरा शक इसलिए हो रहा है क्योंकि neet के साथ नेट का भी पेपर लीक होने की शिकायत मिली थी। इसके बाद नेट के एग्जाम को रद्द कर दिया गया और ओएसिस स्कूल में पांच मई को neet एग्जाम का सेंटर पड़ा था, तो इसके ठीक तैंतालीस दिन बाद अठारह जून को नेट का भी सेंटर पड़ा था और दोनों ही केस की जांच सीबीआई कर रही है। neet का पेपर लीक हजारीबाग से हुआ था, ये तो कंफर्म हो गया है, लेकिन सवाल यह है कि क्या नेट पेपर लीक में भी ओएसिस स्कूल और या फिर कोई स्टाफ शामिल है?
और सीबीआई इसी का जवाब तलाश रही।
इसी नेट का पेपर भी इसी स्कूल के अंदर कंडक्ट कराया गया था अठारह तारीख को, तो इसको लेकर भी क्या हजारीबाग का इस स्कूल का और प्रिंसिपल का कोई रोल है, ये सीबीआई समझना चाहती है, जिसको लेकर सीबीआई ने अपने पूछताछ का दायरा दायरा बढ़ाया है। गृह मंत्रालय के अंडर में एक साइबर क्राइम यूनिट आती है, उन्होंने इस तरह के इनपुट जो है यूजीसी यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को दिए कि इस एग्जामिनेशन को जो कंडक्ट कराया गया उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ियां हुई हैं, एग्जाम कॉम्प्रोमाइज हुआ है। इसके बाद जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है उनके सेक्रेटरी की तरफ से सीबीआई को एक लिखित शिकायत दी गई, जिसके बाद सीबीआई ने अज्ञात लोगों के खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया, जिसमें आईपीसी की धारा चार सौ बीस है, एक सौ बीस बी है। ये एक एफआईआर सीबीआई ने अलग दर्ज की यूजीसी नेट मामले में और मामले की तफ्तीश को आगे बढ़ाया। हालांकि शुरुआत में सीबीआई को यह नहीं पता लग रहा था कि यूजीसी नेट का पेपर जो लीक हुआ है उसका ओरिजिन क्या है, यानी कि वो कहां से लीक हुआ, कौन मुख्य आरोपी है, इसीलिए अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। लेकिन अब ये जो स्कूल है हजारीबाग का, यानी कि neet के बाद यूजीसी नेट जो एग्जाम कंडक्ट कराया गया उसमें भी हजारीबाग कनेक्शन निकल रहा है, ओएसिस स्कूल का कनेक्शन निकल रहा है और यहां के प्रिंसिपल का कनेक्शन भी निकल रहा है।
सवाल यह है कि जब पटना ई ओ यू हजारीबाग के ओएसिस स्कूल से लीक पेपर की जांच कर रही थी, तो फिर अठारह जून को नेट का एग्जाम एनटीए ने हजारीबाग के ओएसिस स्कूल में क्यों कंडक्ट कराया? दरअसल यहां ahsan ul Haque ने अपनी पहुंच का पूरा इस्तेमाल किया। ahsan ul Haque हजारीबाग में एनटीए का सिटी कोऑर्डिनेटर था और इसने अपनी पहुंच से अठारह जून को नेट का एग्जाम ओएसिस स्कूल में रखवा लिया। neet हो या फिर neet paper leak, अब दोनों का ही कनेक्शन हजारीबाग से जुड़ने लगा है। neet paper leak में अभी तक अट्ठाईस गिरफ्तारियां हो चुकी हैं और पटना से लेकर हजारीबाग और महाराष्ट्र के लातूर से लेकर गुजरात के गोधरा तक सीबीआई पेपर लीक के एक एक किरदार तक पहुंच रही है और कड़ियों को जोड़ रही है। मतलब साफ है कि अब पेपर लीक करने वाले सीबीआई से बचने वाले नहीं हैं।